ओम शांति। आज 7 जनवरी 2024 आज की अव्यक्त मुरली है। इस नए वर्ष को मुक्ति वर्ष मनाओ, नए वर्ष को मुक्ति वर्ष मनाओ, सफल करो और सफलता लो। सफल करो और सफलता लो। ये बाबा ने 31 दिसंबर 1995 को सुनाई। आज बाप दादा अपने नव जीवन की श्रेष्ठ आत्माओं को, नव जीवन की श्रेष्ठ आत्माओं को, नव युग रचता आत्माओं को, कौन सी आत्माएं? नए युग की रचना करने वाली आत्माओं को नए वर्ष की मुबारक दे रहे। कितने भाग्यशाली हैं कि भगवान हमें क्या दे रहे हैं? मुबारक दे रहे हैं। और किस बात की मुबारक दे रहे हैं?
नव युग के रचयिता।
कि जो मेरे बच्चे हैं ये नए युग के रचयिता हैं। मेरे बच्चे कौन हैं? नए युग के स्वर्ग की रचना करने वाले बच्चे हैं। उन बच्चों को बाबा आकर क्या दे रहे हैं? मुबारक दे रहे हैं। और दूसरे क्या है? नव जीवन के, नए जीवन वाले, क्योंकि जीवन हमारा नया शुरू हुआ है ना, हम ही ब्राह्मण बने हैं ना, और फिर हम ब्राह्मण सो देवता बनेंगे। तो ऐसे बच्चों को परम पिता परमात्मा परम धाम से आकर मुबारक दे रहे हैं। दुनिया के लिए नया वर्ष आरंभ हो रहा है। दुनिया के लिए क्या है? नया वर्ष आरंभ हो रहा है। आप बच्चों के मन में नव युग याद आ रहा है, नव युग याद आ रहा है। जैसे नया वर्ष कल आने वाला है, नया वर्ष कब आने वाला है?
कल
कल आने वाला है। ऐसे नव युग कब आएगा?
वो भी कल कोई पता नहीं किस टाइम आ जाए।
नव युग किस टाइम आ जाए?
हम बनाएँगे वैसे
कब
हम बच हाँ
जब हम कर्मातीत हो जाएँगे अवस्था हमारी,
नया
नया जन्म कब शुरू होता है? नया जन्म कब शुरू होता है?
मतलब लौकिक या अलौकिक?
जब जब जब
कोई भी
जब पुराने से छोड़, पुराना छोड़ा फिर नया शुरू होगा।
सवेरा कब होता है?
रात के बाद यानी
जब ज्ञान
जब रात के बाद दिन
अज्ञानता के बाद जब हम।
रात के बाद जब ज्ञान रूपी रात खत्म
बाबा के बने हैं।
हमें बाबा ने सिंपल सी बात बताई, जब जागो
हुई, ज्ञान रूपी सवेरा
तभी
तब सवेरा।
तब
हम जाग गए ना, हमारा सवेरा हो गया, हमने बाबा के पास जन्म ले लिया, हमारा जन्म हो गया।
हम्म।
हमारा नया जन्म उसी टाइम जन्म हुआ ना जिस टाइम हमने बाबा कहा।
तो यही नया युग ही है।
यही नया युग है।
हाँ।
हमारा नया युग, नया जन्म हर सेकंड नया। बाबा ने हमें क्या दिया? हर सेकंड नया है, कोई दूसरी बात आनी नहीं है। उनके लिए आएगा ना जिन्हें नहीं पता, जो बेचारे अंधेरे में हैं उनके लिए कल होगा ना नया साल, उनके लिए नया युग आएगा ना। हमारे लिए तो नया युग चल रहा है। और हर सेकंड हम यदि आगे बढ़ रहे हैं,
नहीं कुछ न कुछ तो हमारे लिए सब कुछ नहीं
नया हो रहा है ना। जो रुक गया वो रुक गया। अब वो सोचे मैं परिवर्तन करूंगा, तब तो जब परिवर्तन करेगा तो उसका नया आएगा। उसका नया उस समय आएगा जब वो परिवर्तन करेगा। तो हमारे लिए तो नया युग, नया जीवन चल रहा है और हम आगे बढ़ रहे हैं, तो हमारा हर पल नया है, हर सेकंड नया है, हर श्वास नया है, हर संकल्प नया है। तो नए की तो मुबारक मिलती है ना, खुशी ऑटोमेटिक होती है। अब जिसके अंदर थोड़ी सी भी अपने अंदर परिवर्तन करने में सफलता मिली, कितनी खुशी मिलती है उसको, चाहे मैं हूं चाहे कोई हो। ठीक है ना? तो नया तो ऑटोमेटिक खुशी देने वाला होता है ना हमारा परिवर्तन। तो हमें बहुत ध्यान देना है कि हमारा नया तो चल ही रहा है। ऐसे नव युग भी कल आने वाला है, नव युग भी कल आने वाला है। परंतु आने के लिए नव युग आने वाला बाबा ने कल क्यों कहा, अब क्यों नहीं कहा? क्योंकि परिवर्तन करोगे तो रिजल्ट मिलेगा ना। परिवर्तन नहीं करोगे तो रिजल्ट कैसे मिलेगा? पहले हमें बदलना होगा, तब हमें परिणाम मिलेगा। खुशी तभी मिलेगी ना। मैंने अपने आप को सुधारने के लिए संकल्प किया और मैं थोड़ा सुधरा तो मेरे को खुशी मिल गई। मैंने अपनी किसी प्रॉब्लम को बाबा की श्रीमत पर सोल्व किया, मुझे खुशी मिल गई। तो ये है हमारे पास कल का मतलब, इसलिए कल का, क्योंकि करेंगे तो पाएंगे, इसलिए बाबा ने कल का प्रयोग किया।
वो पाएंगे।
ऐसे स्मृति आती है कि हमारा नया युग आया कि आया। ये आया कि आया कौन कह सकते हैं? जो कर रहे होंगे।
बाबा के बच्चे
जो कर नहीं रहे उनके लिए आया कि आया कैसे होगा?
नहीं, बदलाव आ रहा है।
जीवन में वही
हाँ, आज नए वर्ष के लिए मनुष्य आत्माओं के दिल में खुशी कि हमारा नया साल शुरू हो रहा है। उनसे पूछो क्या फर्क पड़ा, नया दिन आ गया। दुनिया वाले से पूछ कर देखो क्या था, जैसे, जैसे कल खाया था, जैसे कल सोए थे, आज फिर वैसे उठे हो।
वही वही कल था वही आज।
कोई आपके जीवन में परिवर्तन आया?
नया करोगे तभी तो
कोई खुशी आई? कोई खुशी नहीं। वही चाय, वही पराठा, वही रोटी, वही दाल, वही सब्जी, वही रोना, वही पिटना, सारे दुख सुख वही के वही। ऐसे कैसे क्या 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 नया साल आ गया आपके जीवन में? नया साल आया तो बाबा कहते हैं अल्पकाल का उत्साह है।
हाँ, जिनका नया साल है,
<laughs> नया साल थोड़ी देर के लिए वो खोजा, नया साल मुबारक हो, मुबारक। क्या है नया साल में भाई, सोच के देखो। किसी को कहते हैं जन्मदिन मुबारक हो, पूछो क्या जन्मदिन मुबारक हो, एक साल उसका खत्म हो गया।
नया क्या हुआ? हाँ, कम हो गया।
<laughs> ठीक नहीं, इसमें एक साल कम होने पर मुबारक दी जाए उसको, ठीक नहीं। सोच है हर एक की। तो बाबा आके बता रहे ऐसे आप आत्माओं को नव युग आने की सदा काल की खुशी है। आपको सदा काल की खुशी क्यों है? उनको क्षणिक खुशी है, और आपको सदा काल की खुशी क्यों है? और कब है? जब हम सदा काल नए युग में जीने लायक बन रहे हैं, तो हम ऐसा पुरुषार्थ कर रहे हैं, उसकी हमें मुबारक है। और यदि हम पुरुषार्थ नहीं कर रहे हैं तो क्या की मुबारक? पाया ही नहीं, कुछ किया ही नहीं, तो मुबारक क्या? ऐसे लगता है कि बस आज और कल की बात है, आज और कल की बात है। कल हम सतयुग में थे, आज हम नरक में बैठे हैं, और कल हम फिर सतयुग में होंगे।
कल के
आज पुराना युग है और कल नया युग होगा, सामने खड़ा है। ड्रामा अनुसार आज और कल की बात है। ऐसे स्पष्ट स्मृति अनुभव होती है, या सिर्फ नया वर्ष मनाने आए हो, या सिर्फ नया वर्ष मनाने आए हो। नया वर्ष नव युग की याद दिलाता है, नया वर्ष नव युग की याद दिलाता है। ये उमंग उत्साह दिल में रहता है कि कल हम क्या होंगे। जैसे कोई डॉक्टरी का कोर्स कर रहा हो तो उसे रहेगा कल मैं क्लिनिक में बैठा हूँगा, चाहे गवर्नमेंट जॉब में होऊँगा तो चाहे मैं अपने जॉब पर होऊँगा, अपना क्लिनिक खोलूँगा, क्या करूँगा। तो ये उमंग उत्साह दिल में रहता है कि कल हम क्या होंगे। अब जिसने कुछ किया होगा, जैसे ब्रह्मा बाबा को होता था बस अभी अभी मैं ये शरीर छोड़ूँगा और कृष्ण के रूप में जन्म ले लूँगा। तो ऐसे ही जो अब कुछ किया होगा मेहनत, तो उसको तो लगेगा कि मैं ये बनूँगा।
नहीं तो क्या लगेगा, क्या बनूंगा, उसको कोई खुशी नहीं हो सकती। अपनी शरीर नई ड्रेस सामने आती है, अपना शरीर नई ड्रेस सामने आती है। याद है आपका नए शरीर, नया शरीर नए युग में कैसा सुंदर था, याद आता है? सतयुग में एकदम निरोगी काया थी, कोई भी मतलब कोई दुख कष्ट क्लेश हमारे जीवन में नहीं था, चारों तरफ सुख और शांति थी, पवित्रता थी, प्रकृति दासी थी। प्रकृति दासी थी का मतलब ये नहीं कि वो हमारे कहने के अनुसार, परंतु वो कहीं भी किसी को भी दुख नहीं देती थी। कहीं बाढ़ नहीं आती थी, तूफान नहीं आते थे, भूकंप नहीं आते थे। प्रकृति हर प्रकार से किसी प्रकार का भी दुख नहीं देती थी। और आज चारों तरफ प्राकृतिक आपदाएं हैं, कहीं बर्फ पड़ रही है तो ओले पड़ रहे हैं, तो भूकंप आ रहे हैं, तो चारों तरफ आज कुछ ना कुछ प्राकृतिक आपदा दिखाई दे रही है और प्रकृति दुख देने वाली बन गई है।
हमने ऐसा किया है,
हमने प्रकृति को दूषित किया है, प्रकृति के बैलेंस को बिगाड़ा है, उसके रिस्पॉन्सिबल हम हैं, जो हमने किया है वो हम पा रहे हैं। कैसे प्रकृति दासी थी? सतो प्रधान थी। प्रकृति क्या थी? सतो प्रधान थी, अर्थात प्रकृति हर प्रकार से सबको सुख देने वाली थी। सदा बाहर मौसम रहता, मौसम में कभी भी बिगाड़ नहीं आता था, नदी कभी बाढ़ नहीं देती थी, तभी तो स्वर्ग था। उस राज्य अधिकारी स्थिति की स्मृति स्पष्ट है। उस राज्य अधिकारी की स्मृति, स्थिति की स्मृति स्पष्ट है कि हम ही उस राज्य के अधिकारी थे, हैं और बनेंगे। दिखाई दे रही है वे नई दुनिया कितनी सुंदर है। एक सेकंड में अपने राज्य अधिकार का अनुभव कर सकते, एक सेकंड में अनुभव कर सकते हो या कर रहे हो, क्योंकि जो, जो ऐसा पुरुषार्थ कर रहे हैं तो उनको अनुभव होता है। बस हमारे लिए ये नई दुनिया, नया संसार, नया युग ऐसे होगा। बस एक सेकंड में नव युग में चले जाओ, आपको चला भी जाए, यदि उसमें वो योग्यता नहीं तो वहां जाकर दुखी तो होना ना।
कौन ऐसे कैसे कल्पना में?
हाँ, संकल्प में संकल्प करे को ठीक है जी, जैसे बाबा ने कहा कि वहां आप शरीर आपका स्वस्थ होगा, सुंदर होगा, निरोगी होगा, हाँ, और हाँ प्रकृति आपकी सहयोगी होगी, सर्व सहयोगी होंगे, किसी के साथ कोई झगड़ा नहीं, ऐसा सुख शांति वाला राज्य होगा।
हाँ भाई मौसम अच्छा होगा सदा बहार।
अब इस संकल्प को लेकर के कोई बैठे, अब जाए, तो दो ही बातें हो सकती हैं, या तो उसको पुरुषार्थ करने की हिम्मत आएगी और या फिर कहेगा मेरे बस की नहीं है, इतने जमेले नहीं, इतने जमेले मैं नहीं करता, हमें नहीं चाहिए ये।
हाँ हाँ मैं मैं इस लायक नहीं हूँ। नहीं झमेले थोड़ी वहां तो रह।
नहीं, यहाँ यहाँ इसको कर, उसको पाने के लिए जमेला पुरुषार्थ तो करना पड़ेगा ना, ठीक नहीं।
हाँ
और ये जो ब्रह्मा कुमारियां कहती हैं ये भी ना करो, ये भी ना करो, ये भी ना करो, हमारे बस की नहीं है, ठीक है छोड़ो, ये सपने हैं इनके।
ये भी ना ये हम्म,
उनको ये सपना लगेगा और वो पुरुषार्थ नहीं करेंगे, और जिनको पाना है वो पुरुषार्थ करेंगे। इसलिए बाबा दिखा रहे हैं, और जो दृश्य दिखा रहे हैं कि नवयुग में चले जाओ तो नवयुग को देखेंगे कि इतना सुख, इतनी सुविधाएं, जहां मतलब कोई नहीं जानता चोरी, झूठ, बेईमानी, ठगी क्या होती है, ऐसी दुनिया में जाने के लिए अभी सारी ईमानदारियां लानी पड़ेगी ना, सारे गुण लाने पड़ेंगे, तब तो वहां जा सकेंगे ना। जाना आता है, पूछा है बाबा ने, कितनी बार ये राज्य अधिकार प्राप्त किया? अनगिनत बार किया, पहली बार थोड़ा करेंगे। याद है, अनुभव करो, अपना राज्य कितना प्यारा है, जहां कोई वैर नहीं, जहां कोई ईर्ष्या नहीं, जहां कोई विकार नहीं, जहां कोई दुख का नामो निशान नहीं, कितना प्यारा है। तो सेकंड में बस हमारा राज्य और हमारा विश्व राज्य अधिकारी स्वरूप स्मृति में आ जाए। हमारा विश्व राज्य अधिकारी स्वरूप स्मृति में आ जाए। वे लोग नए वर्ष में एक दो को अल्पकाल की गिफ्ट देते, एक दो को अल्पकाल की गिफ्ट देते हैं और बाप गिफ्ट देते हैं। वो दुनिया वाले अल्पकाल की कोई चीज किसको टॉफी दे के आएंगे, बिस्कुट दे के आएंगे, कुछ कुछ पैकेट दे के आएंगे, परंतु वो अल्पकाल का ही सुख देंगे ना।
हाँ वो अल्पकाल के
मिठाई का डब्बा भी दे दिया तो अल्पकाल का सुख। और बाप गिफ्ट देते हैं नव युग के विश्व राज्य के अधिकार की, यह अविनाशी गिफ्ट इस समय बाप द्वारा आप सबके लिए अटल भावी बन जाती, आप सबके लिए अटल भावी बन जाती है। जिस भावी को कोई टाल नहीं सकता, जिस भावी को कोई टाल नहीं सकता, अचल है, अखंड है, तो ऐसी गिफ्ट मिल गई है ना, ऐसी गिफ्ट मिल गई है ना, तो ये गिफ्ट संभाल कर रखना। कोई डाकू ये गिफ्ट ले नहीं जाए, कोई डाकू ये गिफ्ट ले नहीं जाए। सबके पास डबल लॉक है। भाई जो गिफ्ट मिली है आपको, कौन सी गिफ्ट मिली है?
राज्य अधिकार।
नए युग के राज्य का आपको अधिकार दिया है। अब इसको आपने डबल लॉक लगाकर रखना है, ठीक है। सबके पास डबल लॉक है ना? पूछ रहे हैं बाबा, है कि नहीं है? बता दो, नहीं तो बाबा दे देगा लॉक। नहीं है तो बाबा दे देगा। कौन सा लॉक होगा ये?
माया, माया से बचने बाबा का
डबल लॉक, ज्ञान और योग, ये पहले लॉक है, ठीक है ना? जो बाबा आकर ज्ञान देता है और योग के द्वारा हम उसे लगाते हैं, क्योंकि जितना जितना ज्ञान और योग की धारणा हमारे में होती जाएगी उतना लोक लगा रहेगा। क्योंकि ये ज्ञान बाबा वाला, शास्त्रों वाला नहीं, दुनिया की किताबों वाला नहीं, उससे कोई लोक नहीं लगेगा, ये लोक लगता है। सिंगल लॉक नहीं चलता। ज्ञान ज्ञान लेते रहे, मुरली सुनते रहे, ये सिंगल लॉक नहीं लगता, चलता। डबल लॉक चाहिए। गोदरेज का लॉक नहीं, दुनिया वाला बाजार वाला लॉक नहीं खरीदना, उसमें पैसे खर्च होते हैं, क्योंकि बाबा के पास पैसे वाला कहाँ से नहीं।
तो उसको वो तो उसको भी लगाए।
हाँ, इसको जो है ना गॉड का लॉक चाहिए, जो गॉड की नॉलेज है और गॉड के साथ जो कनेक्शन है, ये है डबल लॉक। तो गॉड ने ऐसा लॉक दिया है जो कोई भी तोड़ नहीं सकता। जब आपने ज्ञान और योग दोनों मजबूत कर लिए तो कोई आपको हटा नहीं सकता, तोड़ नहीं सकता। अगर अलबेले हो जाएँगे, रोजाना एक ही बात मुरली में बताते हैं, जरूरी है रोज मुरली सुनने जाना।
अलबेलापन आ गया ना, या योग करना उसमें अलबेलापन आ जाता है, ठीक है नहीं। बहुत सारी बहनों का, बहनों के प्रति जो वहां की रहने वाले भाइयों के फोन आते हैं, ये दीदियां तो योग नहीं करती हैं, ये तो सवेरे नहीं उठती हैं, अलबेलापन है ना। अब जिन भाई बहनों को ये पता लग जाए कि उनकी सेंटर की दीदी सवेरे योग नहीं करती, वो उनका अलबेलापन उन सारे भाई बहनों को भी अलबेला बना देगा।
हाँ।
मतलब ये फोन आते हैं ना मेरे को, कैसा लगता है कि भी क्या ड्रामा है, ठीक है नहीं। क्योंकि मैं मान लेता हूं कि दीदियों को हार्ड वर्क होता है, काम बहुत होता है, परंतु ये कभी-कभी कोई तबीयत ठीक नहीं है, कोई समस्या है तो चलो भी ठीक है, आप रात को यदि बहुत लेट सोए हैं तो चलो ठीक है, बाबा कहता है कि भाई शरीर को रेस्ट दो, परंतु ये, ये हैबिट और वो अपने सेंटर के भाई बहनों तक चली जाए कि भाई, तो वो जो है ना सारे भाई बहनों को अलबेला बना दे। तो ये अलबेलापन नहीं आए, क्योंकि सारी बहनें सारी उंगलियां तो बराबर नहीं है। अब कुछ तो बहनें एक्यूरेट हैं, एक्टिव हैं, अपना टाइम पर उठना, टाइम पर चलना, टाइम पर करना। कोई कोई मतलब जहां आती है तो एक उंगली उठती है तो वो कारण बनती है। तो मतलब ये भी बहुत जरूरी है, अलबेलापन नहीं हो, चाहे ज्ञान में तो चाहे योग। अलबेले हो जाएंगे तो डाकू आ जाएगा, डाकू आएगा। डाकू भी होशियार होते हैं, उनको पता पड़ जाता है कि इनका लॉक आज ढीला है, बस घुस जाएगा, छोड़ो कल चलेंगे, कल करेंगे। इसलिए अलबेले नहीं होना। तो इस नए वर्ष में स्वयं के प्रति और सेवा के प्रति कोई नया प्लान बनाया है? भी नया युग आया तो नए वर्ष के लिए आपने कोई नया प्लान बनाया है? कॉन्फ्रेंस करनी है, डायलॉग करना है, ये वे तो है ही। नया प्लान क्या बनाया? बच्चों ने बताया कॉन्फ्रेंस करनी है, डायलॉग करना है, अरे वो तो करना है, नया बताओ।
नया
हाँ, वो तो तुमने पहले बना रखा है, अब बताओ नया क्या प्लान है आपका। बाप दादा इस नए वर्ष में देश व विदेश में वैरायटी वर्गों वर्ग की विशेष आत्माओं का एक गुलदस्ता देखने चाहते हैं। क्या देखना चाहते हैं? किस चीज का गुलदस्ता?
तीन।
वर्ग।
वर्ग का।
कितने वर्ग हैं हमारे? बीस वर्ग हैं।
और वैरायटी।
तो हर वैरायटी का गुलदस्ता चाहिए, मतलब हर वर्ग का चाहिए। कौन चाहिए? गुलदस्ता भी किसका चाहिए? वो भी बाबा कहते हैं किसका गुलदस्ता चाहिए? नए वर्ष में देश व विदेश में वैरायटी वर्ग की विशेष आत्माओं का, हर वर्ग की विशेष आत्माओं का, जैसे मेडिकल विंग्स हैं भाई, विंग्स,
विशेष आत्मा ये खाली विंग्स नहीं, विशेष आत्माओं
हाँ विंग्स की विशेष आत्मा है। अब जैसे डॉक्टर्स विंग की कोई विशेष आत्मा का, और इंजीनियर विंग की इंजीनियर कोई बड़ा टॉप का इंजीनियर हो, टॉप का डॉक्टर हो, कोई किसान कृषक वर्ग है तो उसका भी कोई विशेष, मतलब जो, जो उसका चाहे वो कुछ भी हो।
हाँ।
और इसी प्रकार अपना पॉलिटिकल विंग है, उसके अंदर भी कोई विशेष, हर एक विंग, धार्मिक प्रभाग का विशेष, यूथ विंग का विशेष, जो स्पीकर का काम कर सके। जो बाबा आगे शब्द दे रहा है, एक गुलदस्ता देखना चाहते हैं, वर्गों की सेवा तो आपने बहुत की है ना, अभी हर वर्ग का ऐसा एक रतन तैयार करो, एक भी वर्ग मिस नहीं हो, हर एक वर्ग का अपना अपना एक विशेष नहीं हो। क्यों? अभी सब समय समीप आ रहा है, तो कोई भी वर्ग वाले उलाना नहीं दें कि हमारा वर्ग रह गया, हमारा वर्ग रह गया, ऐसे कोई उलाना ना दे। एक एक वर्ग में विशेष एक एक क्वालिटी का हो जो माइक का काम करे, जो माइक का काम करे, ठीक है ना, जिसके द्वारा हम्म, आवाज सब तक पहुंच सके।
बुलंद हो।
क्योंकि जैसे समय समीप आ रहा है तो सर्व वर्ग वाले, और आगे शब्द जो दिया है कितना क्लियर किया है, सर्व धर्म वाले सबके मुख से एक आवाज निकले कि बाप आ गया। तो वर्ग वाले भी आए और सारे धर्म पिताओं तक भी बात पहुंचाओ कि सारे धर्म पिताएं भी आए और ये आवाज निकले, सर्व धर्म वाले ये कहें कि हमारा बाबा आ गया, बाप आ गया। क्योंकि इस संगम युग में ही सभी धर्म स्थापक आत्माओं व सर्व वर्ग की आत्माओं में बीज पड़ना है। सर्व वर्ग की आत्माओं में और सर्व धर्म, धर्म स्थापक आत्माओं, धर्म स्थापक आत्माओं व सर्व वर्ग की आत्माओं में ज्ञान का बीज पड़ना है। तो पड़ेगा तो ऐसे ही, तो वो भी आए ताकि वो अपने धर्म को, वो अपने वर्ग को क्या करें, माइक बन के संदेश देने के निमित्त बने। वे इतनी पावर अपने में ले जाएँगे, ले जाएँगे जो फिर अपने अपने समय पर वर्ग व धर्म के इन्वेंटर,
इन्वेटर
इन्वेंटर खोज करने वाले, मतलब उसको धर्म को स्थापन करने वाले वाले
हाँ क्षमा करने वाले।
सब बीज आपको तैयार करने हैं। बाबा क्या करेगा? <laughs> सारे बीज हमको तैयार करने हैं, बाबा कुछ करेगा? बाबा कुछ नहीं करेगा। वो सिर्फ हमें क्या कहते हैं, प्रेरित करता रहता है, उत्साहित करता रहता है, उमंग उल्लास में लाता रहता है।
हमें रास्ता बताते हैं। प्रेरणा।
तुम करो, तुम्हें पाना है, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैंने सतयुग में नहीं जाना, तुमने स्वर्ग में जाना है तो स्वर्ग में जाने के लिए तुम करो। ठीक है ना? वो
भाई सभी धर्म वालों की आत्माओं को भी, विशेष आत्माओं को चुनो और वो फिर क्या इन्वेंट करेंगी?
अपने धर्म की स्थापना नहीं करेंगे आके, अभी हाँ अभी भर के जाएँगी, फिर आकर अपने
फिर आप
तो संगम युग पे सभी धर्म की आत्माएँ आएँगी, उनके अंदर ये ज्ञान का बीज इस समय ही पड़ना है।
साथ सभी, सभी ने अपना अभी, हाँ बिल्कुल, इसको और, और अच्छी तरह आगे बाबा समझा रहे हैं।
हाँ जी।
तो सब बीज आपको तैयार करने हैं जो समय पर अपने अपने डिपार्टमेंट के निमित्त बनेंगे, क्योंकि बीज बाप है, बीज बाप है और आप ब्राह्मण आत्माएँ,
करना
ठीक बोला है बाबा ने,
करना
बीज बाबा है।
हाँ, और आप सर्व आत्माएँ,
करना
तना ठीक बोला है, तना हो, ठीक बोला है तना हो।
बीज, हाँ ठीक है। हाँ बीज तना पत्ते फूल फल, क्यों पांच भाग नहीं होते।
तना आप देखो देंगे नहीं तब वो
आपने झाड़ वाला चित्र देखा है?
दूसरे धर्म वाले जो हैं
पहले, पहले ये बताओ, पहले अपने दिमाग में जो बाबा जहाँ कह रहा है वहाँ झाड़ वाला चित्र को सामने रखो, फिर बोलो कि आप बीज हो, बाबा बीज है और आप तना हो।
हाँ हाँ तो ठीक है।
ठीक बोला है? कहाँ बैठे हैं ब्राह्मण?
ब्राह्मण अब मिलवी का बता रहे हैं
ब्राह्मण तो तने में ही बैठे हुए हैं।
कहाँ बैठे हैं तने में?
ना,
हैं जी, झाड़ को देखो ना भाई।
होनहार का कह रहे हैं ना, होनहार मतलब होने वाले।
पहले, पहले, पहले अब समझ, इस वही बात मैं को समझ रहा हूं कि बाबा ने, मतलब हम जब जड़ में बैठे हैं फिर हमें तना क्यों कहा?
तना ही बनेंगे ना।
झाड़ के, हाँ, क्योंकि आप तना हो, जो ब्राह्मण बने हैं वही देवता बनेंगे।
हाँ।
बनेंगे।
ठीक है, समझना है ना, मतलब पहले बैठे हम जड़ में हैं और फिर हम तना कहा, क्योंकि हाँ जी
Will be तना, will be stem.
ब्राह्मण पहले जड़ में बैठे हुए,
हाँ, तो अब हम हाँ जड़ में बैठे, परंतु हमें तना क्यों कहा? क्योंकि अभी हम ब्राह्मण हैं, ब्राह्मण सो देवता बनेंगे।
क्योंकि ब्राह्मण से देवता बन।
और सारे झाड़ को बाबा ने एक और मुरली में कहा हुआ है, सारे झाड़ को खुराक पहुँचाने वाले तो आप हो ना, जड़ में, पहले जड़ बैठे जड़ में हो भी आप,
तने में, तने में इकट्ठी होती, जड़ से तने में इकट्ठी होती है।
जड़ से फिर पत्ते तक जाती है, ज-, रास्ता है, तना तो एक रास्ता है।
हाँ जी। जड़ तना पत्ते फूल फल।
हाँ, मतलब जड़ से जो भी तैयार करेंगे
तना, हाँ, वो स्टेम में जाकर इकट्ठा होता है, फिर उस वहाँ से,
वह स्टोर, स्टोर नहीं होगा, वो केवल वहाँ से मूव करता है।
हाँ,
मतलब सीधा सा नियम है कि जड़ से पत्ते तक जाने का रास्ता क्या है? तना है। तो जब वो तने में से बार बार गुजरता है तो तना स्ट्रांग होता जाता है। वो नेचुरल है क्योंकि उसने इतने बड़े झाड़ को सपोर्ट देना है। तो जितना छोटा होता है तो उसका तना उतना ही कमजोर होता है। तना मजबूत इसलिए होता जाता है क्योंकि उसके ऊपर वजन है और उसने सारे वजन को रखना है। तो उस प्रकार, परंतु जाने का रास्ता है, वो सिस्टम के अनुसार वो जाने का एक रास्ता है, वह रुकने का रास्ता नहीं है। परंतु वहाँ रोकना पड़ता है क्योंकि नेचुरल जितना, अ, वजन बढ़ता जाएगा तो तना भी उतना स्ट्रांग
हम पढ़ते थे भी तना जो है वो भोजन को संग्रह करता है, आगे जाकर डाल, वो जो
संग्रह करने की जरूरत ही नहीं होती, ये रुकता ही नहीं।
वो ब्रांचेस को
जैसे हमारी बॉडी के अंदर ब्लड कहीं संग्रह नहीं होता, हमारी बॉडी के अंदर सर्कुलेट होता रहता है।
सर्कुलेट होता रहता है। हाँ,
उसी प्रकार से मतलब जैसे ही, क्योंकि उसके अंदर भी सेम प्रोसेस है, जैसे हमारी बॉडी का सिस्टम है ऐसे ही पौधे का भी सिस्टम है। क्योंकि जैसे ही हमने पैर को दबाया, हमने पैर को दबाया, जैसे दबाव आया पैर में तो क्या होता है कि वो जगह खून आगे चला गया, और जैसे हमने पैर उठाया तो वो जगह खाली हो गई, तो उसने फ्रेश खून को ले लिया, तो आगे चला गया। तो इसी प्रकार से लास्ट पत्ते में धूप के कारण, गर्मी के कारण, जैसे भी वहाँ जो भी पानी पहुँचा, जो खुराक पहुँची, वो ड्राई हुई और जगह खाली हुई तो पीछे से वो खींचेगा। तो इसी प्रकार जड़ से लगातार सारी जो
खुराक है, मिनरल्स हैं, जो भी है वो तो जड़ से जाते हैं,
तना। हाँ
जड़ से
पर तो फोटोसिंथेसिस से
जी, हाँ जी।
तो वही बनता है,
ये वो बनाते हैं पत्ते।
वो, वो लास्ट में बनता है।
हाँ,
जहाँ जहाँ जैसे जैसे उसने जमना, जमना है, जैसे नारियल के अंदर है, पहले तो पानी पहुँचा, पानी के बाद उसका कवर बना, कवर के अंदर मलाई बनी, फिर धीरे धीरे कवर भी स्ट्रांग होता जाता है, बाहर के रेशे भी स्ट्रांग होते जाते हैं, हर चीज स्ट्रांग होती जाती है, और फिर इतने स्ट्रांग के अंदर पूरा नारियल जो है ना बनता है। मतलब कहने का मतलब कि कहाँ क्या होना है वो सिस्टम है वो हर एक जगह वो पहुंच करके वो अपने आप उस रूप में बनते हैं।
वो पत्ते हरे रंग की मदद से फोटोसिंथेसिस करते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया।
हाँ, सब बात समझने वाली सिर्फ ये है कि मेन के जड़ से आप जड़ में बैठे हो, अभी आप पुरुषार्थ कर रहे हो और इस समय आपने सारे झाड़ को खुराक देनी है, तो इस समय ही आपने सब धर्म की आत्माओं को भी खुराक देनी है और फिर वो जाकर के बनेंगे ना।
जड़ से तन फिर
तना कहने का मतलब तुमने तुमसे ही सारे धर्म निकलते हैं, तुम जो है ना तना बनेंगे, तुम्हारे से सारे धर्मों ने निकलना है और उनको खुराक आपने अभी देनी है, वहां ऊपर जाकर के नहीं देंगे, क्योंकि अभी सारी आत्माएं, क्योंकि जड़ में बैठकर जो हम दे रहे हैं वही फिर वो अपने साथ सारी आत्माएं, क्योंकि घर तो सारी आत्माएं जाएंगी और फिर वापस अपने समय पर आकर उसकी स्थापना करेंगी। तो ऐसा गुलदस्ता बाप के सामने लाओ, ऐसा गुलदस्ता बाप के सामने लाओ। विदेश वाले भी और देश वाले भी, विदेश वाले अपने अपने देश से गुप्त बना के लाएंगे गुलदस्ता और आप यहाँ वाले अपना गुलदस्ता बनाओ। एक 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 सैंपल लाओ हर एक का, हर देश से एक एक सैंपल लाओ। सैंपल से अन्य अनेक स्वतः ही बनते। एक सैंपल ले आओगे तो फिर अनेक बन जाएंगे, लेकिन एक एक पावरफुल माइक बने, ऐसा लाओ तो एक एक पावरफुल माइक बने। ऐसे बीज कहो, धर्म या वर्ग कहो, वा वैरायटी फूलों का गुलदस्ता कहो, तैयार होना चाहिए, तैयार होना चाहिए, एक भी मिस नहीं हो, तब कहा जाएगा विश्व कल्याणकारी वह सर्व आत्माओं के निमित्त उद्धार करने वाली आत्माएं। एक शाखा भी कम नहीं, एक शाखा भी कम नहीं, सर्व शाखाएं चाहिए, कोई शाखा कम नहीं, यानी किसी वर्ग का आप छोड़ के आ जाओ, हर वर्ग का हर धर्म का आपने छोड़ करके नहीं आना। चाहे आपके नवयुग में कई वर्ग नहीं होंगे,
हाँ।
ठीक है नहीं? लेकिन उन आत्माओं में भी द्वापर में या कलयुग में जो इन्वेंटर निमित्त है, उन्हों को शक्ति आप द्वारा ही मिलनी है। और किस टाइम मिलनी है? संगम पर मिलनी है।
संगम पर
कितना मतलब क्लियर बाबा हमें पढ़ा रहे हैं, संगम पर मिलनी है, चाहे द्वापर में आने वाले हो।
चाहे वो द्वापर में ही आने हैं।
वे सतयुग में ऐसे कोई कोई कुछ ऐसे नहीं होंगे जैसे बाबा कहते हैं वहां डॉक्टर की जरूरत ही नहीं होगी सतयुग में।
कई वर्ग नहीं होंगे। हाँ,
अब सतयुग में भले कोई डॉक्टर नहीं भी होंगे, डॉक्टर वर्ग नहीं होगा,
और कई धर्म भी नहीं होंगे।
हाँ, धर्म तो कोई भी नहीं होगा, धर्म तो कोई भी नहीं होगा,
सतयुग में तो एक ही होगा।
नहीं होगा।
एक ही धर्म होगा, ठीक है नहीं?
हाँ, देवी देवता।
मतलब उसको मतलब ये, ये मत सोचो कि वहां तो कोई होंगे नहीं, वहां नहीं होंगे, परंतु द्वापर में तो बनेंगे। उनको खुराक बाबा ने थोड़ा डायरेक्ट देनी है, डायरेक्ट संतान तो हम बने हैं, हमने आगे उनको देना है। मतलब इतना नशा भी देने वाले को चाहिए। बाबा उनका नशा चढ़ा रहे हैं ना कि तुम्हें सब धर्म वालों को, सभी वर्ग वालों को देना है। जैसे सभी धर्म पिताएं आपके आगे बाप का झंडा, प्रत्यक्षता का झंडा लहराने में सहयोगी बनेंगे। मतलब झंडा तो सभी धर्म वालों ने आके अभी अभी आपके साथ लहराना है ना। अभी उन्होंने कहना है ना, बाबा आ गया, सभी धर्म।
हाँ, चाहे कि, कितने टाइम में ही आए।
हाँ हाँ, वो तो उनका पार्ट है, ठीक है नहीं? आना तो उन्होंने हर एक धर्म वाले ने, हर वर्ग ने, हर आत्मा ने, हर आत्मा ने परमात्मा से पढ़ने के लिए आना है, परंतु लेट आने से क्या होगा कि थोड़ा कम पढ़ पाएंगे। अब ये उनका अपना भाग्य है कि जिस आत्मा ने जितना पढ़ना है उतना ही आकर के ज्ञान लेंगे, उनको ये ज्ञान समझ में उसी हिसाब से आएगा। सर्व वर्ग वाले भी प्रत्यक्षता का झंडा लहराने में सहयोगी बनेंगे, तब कहेंगे सर्व के सहयोग से सुखमय दुनिया की स्थापना। जब सबका सहयोग लगेगा तभी तो सर्व के सहयोग से सुखमय दुनिया बनेगी। अब हमने सबका सबको सहयोगी बनाया नहीं तो सर्व का सहयोग लगा कहाँ, तो सर्व दुनिया स्वर्ग बनी कहाँ। तो सर्व के सहयोग से सुखमय संसार सहयोगी बन रहे हैं, लेकिन उनमें से अब विशेष आत्मा का को सहयोग में आगे बढ़ाओ। विशेष आत्मा है ना, उनको सहयोग में आगे बढ़ाओ, निमित्त बनाओ। उनको क्या करो, निमित्त बनाओ। निमित्त बनाने का बीज डालो।
बीज भी डालना है कि तुम निमित्त बनो अनेक आत्माओं को उठाने के, तो उनके अंदर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी।
जितने माइक हों उन सबको हमने ये बीज डालना है।
हाँ, हाँ, हमारे लिए सारे माइक हैं, अब जो बीज जिसने लेना होगा ले लेगा, हमारे
धर्म का विशेष आत्मा उसको
हाँ पालना दो, विशेष पालना दो ना उनको। निमित्त बनाने का बीज डालो, इतना पावरफुल बीज डालो, समझा क्या करना है। विदेश में भी आईपी, वीवीआईपी, वीआईपी के कनेक्शन तो सहज हो जाते हैं, हो गए हैं ना। अब तो वीआईपी से सबसे मिल लेते हैं, brahma kumaris का नाम उन तक पहुंच गया है। मुश्किल नहीं है ना, मुश्किल है या सहज है? सबने कहा सहज है। तो आप सभी जब दूसरे न्यू ईयर में फिर आएंगे, एक साल का होमवर्क दे रहे हैं, अगले साल नया साल, नया वर्ष मनाने आएंगे, अगले न्यू ईयर की सौगात बाप दादा ऐसा गुलदस्ता देखना चाहते, ठीक है। हाँ कर सकते हैं कि हम लेके जाएंगे।
1998 से कहा हुआ है बाबा ने।
97 में करना, कह दिया ना, ठीक है नहीं। अब ये 97 31 दिसंबर को कहा, तो अब कहने का मतलब यह है कि अब भी हम सोचे चलो बाबा आज कह रहा है तो हम एक साल बाद क्या गुलदस्ता दे सकते हैं? सोचना।
एक साल है, कम नहीं।
हाँ जी,
नहीं, अब भी समझ लो कि आज ही कह रहे हैं बाबा।
आज ही कह रहे हैं तो बाबा को हम कोई ऐसी आत्मा पकड़कर, हर वर्ग की एक एक आत्मा पकड़कर ले जाएं, उनको पालना तो दें, खुराक तो दें, कुछ तो करें। एक साल कम नहीं है, एक साल का टाइम दिया, कम नहीं है। कहीं सोच रहे हो कि एक साल में कैसे करेंगे, संकल्प पहुंच जाते हैं बाबा के पास, पहले ही पता लग जाता है कि कम-, कमजोर बैठे हैं ना, सोच रहे हैं करे कि ना करे,
ये तो ये हम तो ये सोचते हैं कि ये हमारा काम नहीं है,
ये उनका काम है। <laughs> जिनका काम है वो करेंगे, हमारा काम तो मुरली सुनना है ना। हाँ बाबा ये, ये, ये पता है, हाँ बाबा पता समझ में आ जाती है बाबा को ना, इसलिए, इसलिए कह रहा है एक साल कम एक साल है, कम नहीं है।
जानते हैं बाबा।
देश वाले भी करेंगे और विदेश वाले भी करेंगे। तो क्या बच्चे क्या बोलेंगे, हाँ जी के ना जी?
हाँ
हाँ जी, ठीक नहीं? हाँ जी, अवश्य करेंगे। कहो हुआ पड़ा है। किसने कहा है? किसका संकल्प है?
हाँ, बाबा ने कहा है, शक्ति है।
संकल्प बाबा का है, वो हुआ पड़ा है। हमारे जैसा कोई संकल्प करे, कमजोर आत्मा कोई संकल्प करे तो उसमें डाउट आ सकता है। ये संकल्प बाबा का है तो क्या कहो, हुआ ही पड़ा है, सिर्फ निमित्त बनना है। डबल विदेशी बोलो, सब विदेशी ताली बजाओ, सब विदेशी ताली बजाओ। अच्छा, देखेंगे पहले कौन बन तैयार करता है, देश या विदेश, और कितना बड़ा गुलदस्ता तैयार करते हैं। कंपटीशन भी डाल दिया सब। ठीक है, ठीक है ना। चारों ओर जो घर बैठे हैं सुन रहे हैं, देश वाले भी सुन रहे हैं और विदेश वाले भी सुन रहे हैं। अभी उमंग आ रहा है, उन्हों के मन में प्लान बन रहा है, ये करेंगे, ये करेंगे। किन के मन में? जो अपने अपने घरों में बैठे हैं, ऑनलाइन यूट्यूब पर या टेलीविजन पर PeacefulMind से देख रहे हैं, ये करेंगे, ये करेंगे। अच्छा, ये तो हुआ विश्व सेवा, ठीक है। अब स्वा के लिए क्या करोगे? औरों के लिए तो चलो ये करोगे,
चलो अपने लिए तो कर सकते हैं।
अब स्वा के लिए बाबा पूछ रहे हैं, स्वा के लिए क्या करेंगे? वे भी तो प्लान बनेगा ना, क्योंकि अगर स्व कल्याण का श्रेष्ठ प्लान नहीं बनाएँगे तो, तो विश्व सेवा में सकाश नहीं, नहीं पाएँगे ना, नहीं दे पाएँगे ना। प्लान नहीं बनाएँगे तो विश्व सेवा में सकाश नहीं मिल सकेगी। इसलिए बाप दादा सबके दिलों के उमंग उत्साह को जानते हुए यही कहेंगे कि हर एक उत्सव में बच्चों ने, चाहे गोल्डन जुबली वाले, चाहे डायमंड जुबली वाले, चाहे सिल्वर जुबली वाले,
और भी जुबली होनी है,
चाहे और भी जुबलियां होनी है। ये क्या है silver jubilee, diamond jubilee, golden jubilee, ये क्या है? इस साल मतलब जिनको 25 साल हो गए हैं, जिनको 50 साल हो गए हैं,
हाँ जी,
पच्चीस वाले सिल्वर जुबली हो गए,
जिसको पचहत्तर साल हो गए
हाँ ऐसे ऐसे बुलाए, ऐसे बुलाए थे जिनको ज्ञान में चलते हुए इतने साल हो गए, ये सिल्वर जुबली वाले हो गए, ये गोल्डन जुबली वाले हो गए, तो डायमंड तो सीधे वही हो ही गए थे 96 में, ये 97 की है, ठीक है।
साठ वाले
तो उसके बाद उन्होंने इस प्रकार से म-, बुलाए थे। 96 में जो पहला प्रोग्राम हुआ वो हो गया गोल्डन जुबली वालों, डायमंड जुबली वालों का। और फिर जो है ना उसके बाद जो है ना उन्होंने बाकियों का भी सम्मान होना चाहिए, तो फिर उन्होंने हर एक को भी, जिनको 50 साल हुए हैं, जिनको 40 साल हुए हैं, जिनको 30 साल हुए हैं, ऐसे उन्होंने ग्रुप वाइज बुलाया था। तो उसी लिए कह रहे हैं, मतलब चाहे कैसी भी जुबलियां हैं आपकी, थे नहीं, सबकी जुबली अलग अलग हो गई। सभी ने दिल से उमंग उत्साह से अपने मन में ये बाप से वायदा किया है कि हम बाप समान बनकर ही दिखाएं। सभी ने ये वायदा किया है ना कि हम बाप समान बनकर दिखाएंगे। डबल फॉरेनर्स ने वायदा किया है, सभी ने हाथ हिलाया, अच्छा मुबारक हो। वायदा तो बहुत मीठा, बहुत अच्छा, बहुत प्यारा, बहुत शक्तिशाली किया है। अभी सिर्फ निभाते रहना, अभी सिर्फ निभाते रहना।
निभाते
वायदा करने वाले उस समय बहुत उमंग उत्साह से करते, उस समय बहुत उमंग उत्साह से करते हैं, हिम्मत भी बहुत अच्छी रखते हैं, हिम्मत भी बहुत अच्छी रखते हैं।
बहुत अच्छी
फिर क्या होता है, कभी माया चूहे के रूप में आ जाती है, कभी बिल्ली के रूप में आ जाती है।
करती है।
बिल्ली क्या करती है?
म्याऊं
म्याऊं म्याऊं करती है। म्याऊं माना
मैं आऊँ।
म्याऊं म्याऊं
मैं आऊं, मैं आऊं, कहते आजा आजा, काफी दिन हो गए नहीं आई थी, ठीक है कि नहीं।
हाँ।
तो बच्चे क्या करते हैं?
मैं मैं
मैं मैं मैं।
बिल्ली की म्याऊं
तो ये बिल्ली की म्याऊं म्याऊं नहीं करना, बिल्ली की म्याऊं म्याऊं नहीं करना। मैं मैं मतलब देह के लिए, देह समझ कर मैं मैं करना, ठीक है ना।
तो फिर माया कहे कि मैं हूँ, मैं हूँ, माया कहती है कि
नहीं, ये काम मैंने किया,
हाँ, माया कहती है, माया है ना, मैं मैं माया है ना,
काम मैंने माया
हाँ।
मैं आऊं मैं आऊं।
बिल्ली माया को ही कहा,
ये बिल्ली की म्याऊं म्याऊं नहीं करना, मैं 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 मैं, ये दिल्ली की बिल्ली की म्याऊं म्याऊं नहीं करना। चूहा क्या करता है?
बेसमझ होता है वो कुतर देता है।
चूहा बेसमझ होकर जो आता है वो खा लेता है। मतलब जैसे बैठा, जिन लोगों में बैठा, असर हो गया ना, खाना जो मर्जी आया खा लिया, चलो कोई बात नहीं, काट लेता है। मतलब का खाने का मतलब क्या है? स्वयं को क-, कमजोर कर दिया ना, जख्मी कर दिया ना। मतलब आपने भोजन गलत खा लिया या गलत संगत में बैठ गए, तो जो भी आपने किया वो क्या हो गया, अपने आप को कुतरा ना। और फिर अपने आप को प्यार भी करते, कोई बात नहीं, वो भी खा लेते हैं ना, हमने भी खा लिया, कोई बात नहीं। सारा ऐसा चलता है। सारी दुनिया भी सुधर तो ना गई है, बड़े बड़े भी नहीं सुधरे तो छोटे। तो ये माया है चूहिया के रूप में, और मैं अहंकार आ गया बिल्ली के रूप में। अब तीसरा है शेर वाला, देखो कैसा है। तो माया भी बच्चों को खज के खजानों को काट कर खा लेती है। खजाना जो पुरुषार्थ किया वो खत्म हो गया ना, तो कभी शेर आ जाता है। शेर क्या करता है? निर्भय वालों को भय पैदा कर, समस्याएं, मुसीबतें, परिस्थितियां, और वो डर गए तो इसका मतलब ज्ञान समझ में नहीं आया, ज्ञान की धारणा ठीक रीति से नहीं हुई। निर्भय वालों को भय पैदा कर देता है। और बाबा कहते वो क्या है? कागज का शेर। शेर तो दिखाई दे रहा है तुम्हें, ये समझो ना, ये तो कागज का शेर है, ये तो कुछ कर ही नहीं सकता तुम्हारा। सर्वशक्तिवान बच्चों को दिल शिकस्त बना, हमारे बस की नहीं। ऐसे नहीं करना, इन तीनों को आने नहीं देना। क्या लगा के रखना?
डबल
ताला डबल
डबल लॉक लगाकर ही रखना। इस वर्ष किसी को भी आने नहीं देना, ना चूहे को, ना
बिल्ली
ना बिल्ली
बिल्ली को, ना
को ना शेर
ना शेर
शेर को। ये वर्ष सर्व बातों से मुक्त वर्ष मनाओ, मुक्ति वर्ष। जब ये मुक्ति वर्ष मनाएँगे तब मुक्ति धाम में।
जाए
इसके लिए क्या करेंगे? बहुत छोटी सी बात है, बहुत छोटी सी बात है, बड़ी बात नहीं है। बाप दादा सिर्फ छोटा सा स्लोगन दे रहे हैं, सफल करो सफलता लो। समझा? सफल करो सफलता लो। क्या सफल करना है? जो भी आपके पास है, अपनी जो प्रॉपर्टी है ना, क्या है हमारी प्रॉपर्टी? समय, क्योंकि आत्मा के पास तो प्रॉपर्टी यही है ना, समय, संकल्प, श्वास, वा वा लगा दिया, स्थूल में तन, मन, धन, सफल करो। तन, मन, धन सफल करो, व्यर्थ ना गंवाओ, व्यर्थ ना गंवाओ, ना आई वेल के लिए संभाल कर रखो। ये क्या होता है?
वही मुसीबत के लिए कल को,
पैसे बैंक में जमा करा दूं, फिर कभी कोई दुख आया, हाँ, उसके लिए भी संभाल कर मत रखो, क्योंकि उसमें भी बुद्धि क्या होगी?
हाँ, कल को परेशानी
फंसेगी, और वो अंत समय रोकेगी,
खींचेगी।
वो अंत समय रोकेगी। क्योंकि हमारे पास एक यहाँ आती थी पहले क्लास करने के लिए, यहीं सामने रहती थी आपके उनके घर में, आपके क्या था वो, हाँ जेठ था, हाँ, उनके, उनके उस मकान में या उसके आगे वाले के मकान में रहती थी। तो कहती है ना, मैंने देखा घर को आग लग गई है, मैं कहती तू सोने वाले गहने तो निकाल के ले आऊं। <laughs> मतलब, मतलब इसी, मतलब उसको याद आया मुझे, मतलब बुद्धि है, वो गहने पड़े, वो गहने तो निकाल के ले आऊं, ठीक है नहीं, मतलब दुनिया को आग लग गई, क्योंकि मुरली सुनते हैं तो उनको महसूस होता है।
हाँ, वो तो तो हाँ,
तो जहां जो अपनी चीज होगी उसको तो अंत समय खींचेगी ना,
जिसको हमने अपना कह रखा है।
वो अंत समय हमारे लिए बाधा बनेगा। संकल्प को भी सफल करो, एक एक संकल्प ये आपकी प्रॉपर्टी है। एक एक संकल्प क्या है? ये आपकी प्रॉपर्टी है। जैसे धन स्थूल प्रॉपर्टी है, वैसे सूक्ष्म प्रॉपर्टी क्या है? समय, श्वास और संकल्प। एक संकल्प भी व्यर्थ ना जाए, सफल हो, चाहे मनसा सेवा द्वारा, चाहे वाचा द्वारा, चाहे कर्म द्वारा। चेक करो, क्या करो? चेक करो सफल कितना किया।
जमा कितना किया। और बाप दादा इस वर्ष ये विशेष वरदान दे रहे हैं, विशेष वरदान दे रहे हैं, सफल करो और पदम गुणा सफलता का अनुभव करो। क्योंकि जो सफल करेंगे तो सारा पवित्र हो जाएगा ना, पवित्रता से मल्टीप्लाई हो जाएगा ना। पदम गुणा सफलता का अनुभव करो, ये प्रत्यक्ष फल सहज प्राप्त कर सकते हो, सिर्फ सच्ची दिल से। दिल क्या चाहिए? सच्ची, सच्ची दिल पर भोलानाथ बाप बहुत सहज राजी हो जाता है। इसलिए सफल करो। ज्ञान धन, शक्तियों का धन, गुणों का धन हर समय सफल करो। कौन सा धन है हमारे पास?
ज्ञान
ज्ञान धन, गुणों का धन और शक्तियों का धन।
गुणों शक्ति
ज्ञान, गुण और शक्ति हर समय सफल करो।
गुण और शक्ति।
सफल करना आता है या किनारे करना?
संभालना,
वह संभालने में बहुत आता है। किनारे नहीं करो,
किनारे लगाओ,
लगाओ। किनारे नहीं करो, लगाओ। जब कहते हो कि अचानक सब होना है तो एवर रेडी बनना है, तो जो भी है उसको सफल करो। बाप दादा को नहीं चाहिए, ये नहीं कहना कि बाप दादा को दे दें, बाप दादा को नहीं चाहिए, अपने लिए तो दाता हैं। बाप दादा को कहते मेरे को तो नहीं चाहिए, अपने लिए जमा करो, बाप दादा तो दाता है। लेकिन सफल करना अर्थात जमा करना, क्योंकि बाप दादा ने समय प्रमाण जमा का खाता देखा। बाबा जो है हम सब बच्चों का जमा का खाता देख रहे हैं। हर एक बच्चे के जमा का खाता बाप दादा के पास है। तो जमा करने के खाते में क्या देखा? कई बच्चे समझते व कहते बहुत हैं कि हमारा ये भी जमा है, ये भी जमा है, बाहर से जमा का खाता बहुत वर्णन करते हैं, लेकिन बाप के जमा के खाते में जो जितना कहते हैं, जितना समझते हैं, उससे बहुत जमा है, कम जमा है।
कम जमा है।
क्यों? बेईमानी है बाबा के पास।
हमने तो जमा ढेर सारा करवाया था, फिर भाई तो हिसाब गड़बड़ है बाबा का।
हमारा गड़बड़ नहीं है।
<laughs> हमारा गड़बड़ नहीं है, हमने तो जमा करवा दिया, इतना जमा करवाया, वो गड़बड़ कहाँ हुआ? वही पहला पार्ट जो हिसाब को क्या करता है, गड़बड़ करता है। पहला पार्ट मैं और मेरा पन,
मैं और मेरा पन,
पन, मैं और मेरा पन, ये हमारे जमा के खाते को कम कर देता है। मैंने किया, तूने किया ना, ठीक है, मौज कर, खत्म, वो अब जमा नहीं होगा, क्योंकि उसके बदले में आपको प्रशंसा मिल गई, ले लिया वाह वाह, मेरी ये सेवा है, मेरा ये कार्य है।
हाँ बस।
तो जमा करते समय वे समझते हैं कि जमा कर रहे हैं, लेकिन वो ऑटोमेटिकली जमा के खाते से निकल जाता है। मैं कहते ही, मेरा कहते ही वो जमा होने के खाते से
तो अपने खाते में जमा करोगे तो बाप के खाते से निकल जाएगा।
हम्म, व्यर्थ के खाते में जमा हो जाता है। ये ऑटोमेटिक सूक्ष्म मशीनरी है। बाबा ने कराया, बाबा की सेवा, मेरी सेवा नहीं, मैंने किया नहीं। वर्णन नहीं करो मैंने ये किया, मैंने ये किया, मैं करती हूं, मैं ये करता हूं, ये मैं, मैं नहीं। बाबा बाबा बोलो तो पदम गुणा जमा होगा, और मैं मेरा बोलेंगे तो ट्रांसफर होकर व्यर्थ के खाते में जमा हो जाएगा। ये ऑटोमेटिक मशीनरी बहुत फास्ट है, आप लोगों को पता भी नहीं पड़ता है। इसकी चेकिंग भी बहुत सच्चे दिल से मैं पन से न्यारे होकर करने वाले कर सकते हैं। जब आप आदि रतन आदि में स्थापना के में निकले, सेवा में निकले, तो क्या भाव रहता था? शुरू शुरू में आदि में जब आप सेवा में निकले तो क्या भाव रहता था, क्या बोल निकलता था? मैंपन था। बाबा बाबा कहा तभी वारिस बाबा के बने। जो आज सेवा के आदि बने वे बाबा बाबा कहने का सबूत हैं, क्योंकि वो क्या कहते हैं, बाबा बाबा ने कराया।
बाबा ने करवा।
अभी बाप दादा के पास वारिस क्वालिटी बहुत कम आती है। क्यों? वारिस क्वालिटी बहुत कम आती है। क्यों?
क्योंकि मैं मिक्स है।
बाबा और मैं पन मिक्स है। इसलिए इस वर्ष में बाप दादा खुली दिल से वरदान दे रहे हैं, जितना जमा करने चाहो उतना कर लो, कर लो, कर लो। बताओ, एक बार कहने से नहीं सुनते थे क्या हम? तीन बार कहा है बाबा जी।
करते होते करते होते तो जमा का खाता खाली ना होता ना।
अच्छा, हम, हम पता है बाबा को कि ये सु-, एक बार कहने से नहीं सुनते, इसलिए तीन बार कहा है, कर लो, कर लो, कर लो। हाँ, तीन बार कह दिया। सफल करो, सफलता मूर्त बनो। अच्छा, अभी कौन सा उत्सव मनाया? Silver jubilee. Silver jubilee वाले हाथ उठाओ, जिन्हों की सेरेमनी मनाई वो हाथ उठाओ। डबल सेरेमनी मनाई है, भारत की भी तो विदेश की भी, मतलब विदेशी बच्चे भी बैठे हैं, भारत के बच्चे बैठे हैं। अच्छा है ये सेरेमनी मनाना, अर्थात अपने आप को पक्की प्रतिज्ञा की स्टैंप लगाना। सेरेमनी मनाई, बाप दादा को भी दृश्य अच्छा लगता है, साथ साथ जो संकल्प करते हो उसको ऐसी ऑलमाइटी गवर्नमेंट की स्टैंप लगाओ जो सदा अविनाशी अटल रहे। मनाना अर्थात वायदा निभाना। तो ऐसी पक्की स्टैंप लगाई या कच्ची स्टैंप लगाई है? पक्की लगाई है। ये सिल्वर जुबली वाले कुमार, <coughs> ये सिल्वर जुबली वाले कुमार हाथ तो अच्छा हिला रहे हैं, पक्की मनाई है, अच्छा है। ये दृश्य भूल नहीं जाना, कभी भी कुछ भी कमजोरी आए तो अपने उत्सव का फोटो सामने लाना। हर एक का फोटो निकालते हैं ना, सबको मिलता है, तो ऐसे फोटो नहीं निकालना, निकलता है मतलब से निकलता है। फोटो इसलिए निकलता है कि जब ऐसा कोई समय आवे तो फोटो सामने रखना, ऐसे नहीं कि अलमारी में बंद रख दो जो समय पर भी याद नहीं आवे। ये सबसे बड़ी सौगात है, ये स्मृति दिलाने की निशानी है। अच्छा, डबल फॉरेनर्स क्या कमाल करेंगे? डबल फॉरेनर्स ऐसा कमाल करके दिखाओ जो ऐसी आत्माओं को संदेश दो जो भारत के लिए माइक बने, क्योंकि भारत के माइक का भी प्रभाव है, लेकिन फॉरेन के माइक का प्रभाव डबल पड़ेगा। जो विदेश वाले हैं वो जो माइक लेके आएंगे ना, उनका प्रभाव डबल पड़ेगा।
हाँ, माइक मतलब सिलेक्टेड आप।
हाँ, क्योंकि भारत के तो लेके आएंगे और जो विदेशी माइक आएंगे उनका डबल प्रभाव पड़ेगा।
हाँ, तो माइक
तो डबल फॉरेनर्स को ऐसे माइक तैयार करने हैं, करेंगे। अगले वर्ष, अगले वर्ष माइक आना चाहिए। ऐसे नहीं सिर्फ भाषण करके चला जाए, चले जाएं, नहीं, संबंध में समीप में हो, भले ज्ञान योग में नियमित नहीं बने, रोजाना क्लास करने ना आए, परंतु उतना इतना उसका कनेक्शन रहे कि जब विशेष प्रोग्राम हो तो वो माइक बन के काम कर सके। लेकिन माने कि सचमुच ये ईश्वरीय कार्य है और जीवन बनानी ऐसी चाहिए, लेकिन मेरे में हिम्मत कम है, उसमें भी कोई हर्जा,
नहीं,
कोई हर्जा नहीं। औरों के निमित्त माइक बनते बनते स्वयं बन ही जाएंगे। औरों को ज्ञान सुनाएंगे ना, औरों को बताएंगे तो वो खुद भी बन ही जाएंगे।
पक्के हो जाए।
वैसे सीधा स्टूडेंट नहीं बनेंगे, लेकिन सेवा के बल से दूसरों के निमित्त बनते हैं, उसके प्रभाव से बन जाएंगे। तो सुना, डबल फॉरेनर्स ने अभी देखेंगे कौन सा देश निमित्त बनता है। जो भी देश निमित्त बने फिर उसको अवार्ड देंगे। अब पैसे है ना, अवार्ड फ्री वाले देता है, पैसे वाले रख देवे तो सारे काम करके ले आवे।
हाँ,
बात सारी है ना, फ्री में अवार्ड देता है, फ्री वाले पैसे खर्च करता नहीं बाबा।
अवार्ड सूक्ष्म पने का है।
हाँ, सूक्ष्म देते हैं ना, कोई ऐसा अवार्ड देवे ट्रॉफी है बड़ी सारी,
सूक्ष्म कार्य करेंगे तभी अवार्ड मिलेगा। अगर हम स्थूल
यहाँ मिल जावे सबके सामने कि इसने किया है काम,
मतलब अगर, अगर हमें उस स्थूल गिफ्ट्स में खुशी मिल रही है, यानी कि हम अभी सूक्ष्म रूहानियत में नहीं गए।
जमा नहीं होगा।
हाँ,
बाबा नहीं चाहता कि तुम्हारा जमा ना हो, बाबा चाहते जमा हो, इसलिए आप सूक्ष्म अवार्ड लेके खुश हो जाओ।
हाँ, हाँ,
ठीक है ना, स्थूल नहीं मत लो। स्थूल में आपकी प्रशंसा कर दी, इसने ये काम किया तो आपका काम करना वो खत्म, उसका जो इनाम है वो आपको वर्तमान में मिल गया। स्थूल में आपको कोई ट्रॉफी दे देवे, कुछ भी दे देवे तो अभी खा लिया,
अगर हम खुश होते हैं वो लेके, इसका मतलब हम रूहानियत में नहीं गए।
खत्म, हमारा जमा नहीं होगा खाता, हमारा
तो इनाम किस चीज का जब हमारा वो गुण ही नहीं रहा।
जमा नहीं होगा ना। नव जीवन द्वारा विश्व परिवर्तक आत्माओं को सदा सफल करने से सफलता मूर्त बनने वाली आत्माओं को सदा अपने किए हुए, सदा अपने किए हुए वायदों को साकार स्वरूप देने वाले अचल अडोल अखंड आत्माओं को सदा उत्सव में रहे औरों को भी उत्सव द्वारा उत्साह दिलाने वाली आत्माओं को बाप दादा का नए वर्ष और नए युग के स्थापना की मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो।
वाद्य को सफल
साथ साथ हिम्मत रख सर्व बच्चे आगे बढ़ने वाले हिम्मते बच्चे और मददे बाप, ऐसे सर्व बच्चों को बाप दादा का याद, प्यार और नमस्ते। हम बच्चों की भी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते। रात्रि 12 बजे के बाद बाप दादा ने बच्चों को पुनः नए वर्ष की बधाई दी। सर्व विश्व के कोने कोने में, विश्व के चारों ओर विशेष नव जीवन में रहने वाले सभी को नए वर्ष के साथ साथ नव युग की भी मुबारक। क्या कहा है बाबा ने? बाबा की मुबारक ध्यान से देखो।
हाँ, वो कहते हैं नव वर्ष के साथ साथ नव युग में रहने वाले।
नव जीवन में रहने वाले,
रहने वाले
हाँ,
हाँ जी, नव जीवन में रहने वाले
मतलब प्रेजेंट में थे नहीं, मतलब कितनी क्लियर बाबा अपने जो दे रहे हैं ना गुड मुबारक,
प्रेजेंट में
सभी को,
हाँ
मतलब रहने वाले प्रेजेंट में, क्योंकि आप हो वो आत्माएँ जो प्रेजेंट में रह रही हो, प्रेजेंट में बाप के साथ हो, प्रेजेंट में अपना श्रेष्ठ भाग्य लिख रहे हो, प्रेजेंट में आपकी उन्नति हो रही है, ठीक है नहीं?
नई विचारधारा है,
सभी को नए वर्ष के साथ
हाँ, नए
नया
नव युग के भी मुबारक हो।
युग की भी मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो। ब्राह्मण बच्चों के लिए तो हर दिन हर सेकंड नया है। किसके लिए?
ब्राह्मण
ब्राह्मण बच्चों के,
क्यों?
बच्चों के लिए
क्यों?
क्योंकि हर रोज हमने इम्प्रूवमेंट करनी है।
नया ज्ञान मिलता है,
ब्राह्मण हर रोज बाबा से ताजा भोजन खा के अपने में इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं।
ज्ञान
ब्राह्मण जीवन तब है जब खुशी है। खुशी का आधार है लगातार प्राप्ति।
खुशी की
ब्राह्मण का मतलब ही है ब्राह्मण जीवन लगातार प्राप्ति, लगातार उमंग, उत्साह, खुशी, उल्लास, तब है ब्राह्मण। खुशी गायब हुई तो ब्राह्मण नहीं, कोई ना कोई अवज्ञा कर दी है। हर सेकंड नया, तो अभी पुराने वर्ष की विदाई है और नए वर्ष की बधाई हो। ऐसे सदा हर सेकंड जो भी संकल्प करो, कर्म करो, हर कर्म संकल्प बधाई वाले हों। जो भी संपर्क में आए वे सदा बधाई हो, बधाई हो, यही गीत गाते रहें। इस नए वर्ष में सभी को जो भी मिले, जो भी साथ में हो रहे, साथ में रहते हैं, उन्हों को सदा खुशी की दिल खुश मिठाई खिलाते रहना और सदा खुशी में मन से नाचते रहना और सेवा में सभी को खुशी का खजाना भर कर भर भर कर बांटते रहना। तो ऐसे नए जीवन, नए उमंग, उत्साह की चारों ओर के बच्चों को नए वर्ष के साथ साथ मुबारक हो, मुबारक हो। गुड नाइट और गुड मॉर्निंग।
गुड मॉर्निंग। रात को बारह बजे के बाद गुड मॉर्निंग भी हो गई।
गुड नाइट भी हो गई, गुड मॉर्निंग भी हो गई एक साथ। अच्छा, ओम शांति। आज का वरदान है दृढ़ निश्चय के आधार पर सदा विजयी बनने वाले ब्रह्मा बाप के स्नेही भाव। जो दृढ़ निश्चय रखते हैं तो निश्चय की विजय कभी टल नहीं सकती, चाहे पांच ही तत्व या आत्माएं कितना भी सामना करे, लेकिन वो सामना करेंगे और आप अटल निश्चय के आधार पर समाने की शक्ति से उस समय को, उस सामना को समा लेंगे।
सामना को समा वो करेंगे सामना कौन?
हाँ, माया आधार पर सम, समाने की शक्ति से उस समा सामना को समा लेंगे, क्योंकि आप अटल निश्चय है ना,
माया
हाँ जी।
आपके अंदर समाने की शक्ति है। कोई कितना भी परिस्थिति आए, कोई भी प्रॉब्लम आए किसी के द्वारा,
समाने की शक्ति से
आए चतुर्दिश हो
हाँ
सामना करने को संभालेंगे
प्रकृति के
हाँ, शक्ति से उस सामना को संभालेंगे।
और वो सामना करेंगे।
हाँ, कभी निश्चय में हलचल नहीं हो सकती। ऐसे अचल रहने वाले विजयी बच्चे ही बाप के स्नेही हैं। स्नेही बच्चे सदा ब्रह्मा बाप की भुजाओं में समाये रहते हैं।
समाये रहते।
स्लोगन है, सर्व खजानों की चाबी प्राप्त करनी है तो परमात्म प्यार के अनुभवी बनो।
अव्यक्ति साइलेंस द्वारा डबल लाइट फरिश्ता स्थिति का अनुभव करो। हर बात में, वृत्ति में, दृष्टि में, कर्म में न्यारापन अनुभव हो। ये बोल रहा है लेकिन न्यारा न्यारा प्यारा प्यारा लगता है। आत्मिक प्यारा नंबर वन ब्रह्मा की आत्मा के साथ आप सभी को भी फरिश्ता बन परम धाम में चलना है तो मन की एकाग्रता पर अटेंशन दो, आर्डर से मन को चलाओ।
बहुत बड़ी हो गई।
अच्छा, ओम शांति। और विस्तार से जानने के लिए प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें। और यदि कोई प्रश्न है तो 9213106986 पर केवल टेलीग्राम करें। 9650692270 पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।